नमस्कार मित्रों, स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। मित्रों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 3 और 4 जुलाई मकर राशि के महाराशि फल के बारे में।
दोस्तों, अब आपके जीवन काल में आपको एक नई जिंदगी मिलने वाली है, क्योंकि दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि यह समय भगवान शनिदेव और मां लक्ष्मी एक साथ चले आपकी राशि में, और आने वाले यह दो दिनों के अंदर आप सभी के कुंडली पर भगवान शनिदेव और मां लक्ष्मी की बहुत ही ज्यादा प्रभाव देखने को मिलेंगे। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से अब आप सभी के जीवन काल में बहुत ही बड़े-बड़े चमत्कार होने वाले हैं। भगवान शनिदेव के आशीर्वाद से आप सभी के जीवन काल में कुछ ऐसा चमत्कार होगा, कुछ ऐसी खुशखबरियां आपके घर दस्तक देगी जिससे कि दोस्तों आपका पूरा परिवार खुशी से झूम उठेंगे। और दोस्तों आपसे जो जलते थे, जो भी दुश्मन आपकी छोटी सी तरक्की को देख नहीं पाते थे, वह इतना बड़ा खुशखबरी देखकर वह पागल हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, परंतु दोस्तों आप सभी को बता दें कि यह समय आपको कुछ बातों को विशेष ध्यान रखना होगा, कुछ सावधानियां की भी जरूरत होगी। जी हाँ दोस्तों, अगर आप इन बातों को ध्यान रख लेंगे तो दोस्तों आने वाले समय में आप कोई भी गलती नहीं करेंगे और दोस्तों आप आगे बढ़ते जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि दोस्तों ये जो बातें हैं आपके जीवन काल से जुड़ी है और हर बार यह जाने अनजाने में गलती कर ही देते हैं। आप चाहते हैं कि दोस्तों यह गलती आप ना करें, लेकिन दोस्तों यह समय कुछ ऐसा होता है, परिस्थितियों का कुछ ऐसा निर्माण हो जाता है कि दोस्तों आप जाने अनजाने में यह गलती कर ही देते हैं और आपको नुकसान भी हो जाता है और दोस्तों बाद में आप बहुत ही पछताते हैं। तो दोस्तों कुछ विशेष बातों को ध्यान रखना होगा, क्योंकि दोस्तों ग्रहों की बहुत ही अच्छी स्थिति बनी है। भगवान शनिदेव और मां लक्ष्मी जी आपके कुंडली पर यह समय विराजमान हो चुके हैं, जिनसे दोस्तों आपको बहुत सारे मौके मिलने वाले हैं, बहुत सारे खुशखबरियां मिलने वाले हैं। तो दोस्तों ऐसे में आपको कौन-कौन सी बड़ी खुशखबरियां मिलने वाली है, कौन-कौन से मौके आपको यह समय मिलने वाले हैं, यह सभी बातें हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। इसीलिए दोस्तों वीडियो को बिल्कुल ही मिस ना करें और शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें, क्योंकि दोस्तों इनमें आप सभी महत्वपूर्ण जानकारी को भी जानेंगे कि ऐसे में आपको किन-किन क्षेत्रों को लेकर सावधान रहने होंगे, कौन से कार्य आपके लिए भाग्यशाली होंगे और किन क्षेत्रों में आपको कार्य करने से लाभ की प्राप्ति होगी। और भगवान शनिदेव और मां लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में प्रत्येक क्षेत्र में क्या-क्या सुधार होंगे। तो दोस्तों अंत तक देखिएगा। उससे पहले दोस्तों जो व्यक्ति वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय मां लक्ष्मी, जय शनिदेव लिखेंगे, दोस्तों शनिदेव और मां लक्ष्मी जी के आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त होगा। तो दोस्तों जरूर लिखिएगा। और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट कर लें। जी हाँ दोस्तों, जो भी व्यक्ति वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में जय शनिदेव लिख देगा, दोस्तों यकीन मानिए भगवान शनिदेव और माँ लक्ष्मी उनके जीवन काल में सभी कष्ट दूर कर देंगे। जी हाँ दोस्तों, तो आइए दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं, शुरुआत करते हैं श्री कृष्ण जी के अच्छे ज्ञान से, एक अच्छे विचार से, जो कि दोस्तों आपको इन दिनों में एक इच्छा शक्ति जागृत होगी।
कि दोस्तों एक बार भगवान श्री कृष्ण से अर्जुन बोले कि केशव, जब मृत्यु सभी की होनी है तो हम सत्संग भजन सेवा सिमरन क्यों करें? जो इंसान मौज मस्ती करता है मृत्यु तो उसकी भी होगी। तो दोस्तों भगवान श्री कृष्ण जी ने अर्जुन से कहा कि हे पार्थ, बिल्ली जब चूहे को पकड़ती है तो दांतों से पकड़कर उसे मारकर खा जाती है, लेकिन जब उन्हीं दांतों से जब अपने बच्चों को पकड़ती है तो उसे मारती नहीं, बहुत ही नाजुक तरीके से एक जगह से दूसरे जगह पहुंचा देती है। दांत भी वही है, मुंह भी वही है, पर परिणाम अलग-अलग होते हैं। ठीक उसी प्रकार मृत्यु सभी की होगी, पर एक प्रभु के धाम में और दूसरा चौरासी के चक्कर में। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों भगवान श्री कृष्ण का यह ज्ञान अगर आपको अच्छा लगा हो, इन पर यकीन हुआ हो तो दोस्तों वीडियो को एक प्यारा सा लाइक अवश्य कर दें और इनके लिए कमेंट बॉक्स में लिख दें जय श्री कृष्ण, राधे राधे। तो आइए दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं कि जब भगवान शनिदेव और माँ लक्ष्मी आपके राशि में चले हैं तो दोस्तों अब आपके जीवन काल में आपको कौन-कौन सी बड़ी कामयाबी मिलने वाले हैं, घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में, स्वास्थ्य, बिजनेस, व्यापार में क्या-क्या खुशखबरी यह समय मिलने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक देखिएगा, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो के मध्य मध्य में हम आपको कुछ विशेष बातें बताने वाले हैं भगवान शनिदेव और माँ लक्ष्मी की, जिन्हें दोस्तों अगर आप कर लेंगे, जिन्हें आप मात्र सुन लेंगे तो दोस्तों आपका जीवन ही बदल जाएगा और आपके जीवन काल की सारी परेशानियां खत्म हो जाएंगे और माँ लक्ष्मी भगवान शनिदेव का असीम आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त होता रहेगा। जी हाँ दोस्तों, तो आइए दोस्तों बात करते हैं पूरे विस्तार से। दोस्तों यह समय आपका बहुत ही संतोषजनक गृह स्थितियां बनी हुई है। आपको ये रुके हुए काम को सफलतापूर्ण रूप से संपन्न करने में सफल रहेंगे। बेहतरीन के लिए आप कुछ सकारात्मक बदलाव लाने का विचार करेंगे। आपके विनम्र स्वभाव की वजह से समाज व संबंधियों में उचित स्थान बना रहेगा। लाभदायक समय बना हुआ है। दूसरों की बातों की परवाह न करके अपने कार्यों पर ही ध्यान केंद्रित रखें। महिलाएं अपने कार्य के प्रति अधिक सजग रहेगी। पिछले कुछ समय से चल रही किसी प्रकार की दुविधा व बेचैनी से भी मुक्ति मिलेगी। पारिवारिक गतिविधियों को लेकर कुछ महत्वपूर्ण फैसले होंगे। बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद व सहयोग आपके लिए वरदान साबित होगा। नन्हे मेहमान के आगमन संबंधित शुभ सूचना मिलने से परिवार में उत्सव भरा माहौल रहेगा। दोस्तों यह दो दिनों के अंदर में किसी समस्या का समाधान मिलने से सुकून महसूस करेंगे। आपके आत्मविश्वास और मनोबल के समक्ष आपके विरोधी टिक नहीं पाएंगे। रुका हुआ या उधार दिया पैसा वसूल करने के लिए अनुकूल समय है, इसलिए प्रयासरत रहें। दोस्तों चल रही किसी समस्या का समाधान मिलने की पूरी संभावना है, इसलिए प्रयासरत रहें। किसी शुभ तथा धार्मिक कार्य में खर्च करके आपको प्रसन्नता होगी। साथ ही साथ दोस्तों अचानक कोई उलझा हुआ काम बन सकता है।
इस समय गृह स्थिति में कुछ बदलाव आ रहा है। खुले दिल से इस बदलाव को स्वीकार करें, यह आपके लिए सकारात्मक रहेगा। दोस्तों, गृह स्थिति बहुत ही अनुकूल है। मन मुताबिक तरीके से कार्य बनेंगे। दृढ़ निश्चय होकर अपने प्रत्येक कार्य में ध्यान दें। आर्थिक दृष्टि से भी आज का दिन आपके लिए बेहतरीन उपलब्धियां ला रहा है। रचनात्मक तथा मन मुताबिक गतिविधियों में भी बेहतरीन समय व्यतीत होगा। युवाओं तथा विद्यार्थियों को अपनी कोई दुविधा दूर होने से राहत मिलेगी। सिर्फ कोई भी निर्णय लेने से पहले उचित विचार विमर्श करने की आवश्यकता है। आप अपने कार्य को जितने परिश्रम और मनन से करेंगे उतने ही अनुकूल परिणाम भी हासिल होगी। इनके साथ साथ दोस्तों, आपको इन दिनों में कुछ सावधानियां भी देखकर चलनी होगी। अपने कमियों को पहचानें और सुधार लाने का प्रयास करें। उबाऊ दिनचर्या से राहत पाने के लिए अपने मित्रों तथा संबंधियों के लिए भी कुछ समय अवश्य निकालें और तो दूसरों के निर्णय पर अमल करने से पहले उचित सोच विचार जरूर कर लें। व्यवसाय में भी कुछ न कुछ चुनौतियां रहेगी। किसी लापरवाही की वजह से कार्य क्षेत्र में काम बिगड़ सकता है, इस पर आप ध्यान रखें। साथ ही आय के साधनों में भी कुछ कमी रह सकती है, लेकिन धैर्य रखें, जल्द ही समय की चाल आपके अनुकूल होगी। रिश्तेदारों के साथ किसी बात को लेकर कुछ वाद विवाद की स्थिति बनेगी और इसका असर आपसी संबंधों पर भी पड़ेगा। यह समय व्यक्तिगत जीवन से जुड़े किसी भी कार्य में रुचि न लें। अनुभवी लोगों के मार्गदर्शन और सलाह की अवहेलना न करें। यह समय बहुत ही मेहनत का है। किसी की सलाह आपके लिए नुकसानदायक रह सकती है। बेहतर होगा कि अपने व्यक्तिगत कार्यों को दूसरों से उम्मीद रखने की बजाय खुद ही निपटाने का प्रयास करें, परंतु ईगो और अति आत्मविश्वास जैसी कमियों पर काबू रखना भी जरूरी है। दोस्तों, आपके लव लाइफ के बारे में बात करें तो घर में किसी खास व्यक्ति के आगमन से खुशी भरा माहौल रहेगा। प्रेम संबंधों को पारिवारिक स्वीकृति मिलने से विवाह संबंधी योजना भी बनेगी। कि स्वास्थ्य के बारे में देखा जाए तो गले में इन्फेक्शन और बुखार जैसी स्थिति रह सकती है। अपना इम्यून सिस्टम मजबूत रखने के लिए आयुर्वेदिक चीज़ों का अधिक से अधिक इस्तेमाल करें। तो दोस्तों, बात करते हैं आपके उपाय के बारे में। दोस्तों, यह उपाय करने से आपके घर में धन दौलत और माँ लक्ष्मी के हमेशा के लिए वास होंगे। दोस्तों, जब भी घर से किसी भी काम से निकलें तो दोस्तों निकलने से पहले थोड़ा सा मीठा दही खाकर निकलें। अगर आपके काम में अवरोध आ रहे हैं तो दोस्तों शुक्रवार के दिन काली चींटियों को चीनी डालें। शुक्रवार के दिन माँ लक्ष्मी के मंदिर में जाकर शंख कोड़ी कमल मखाना बतासा अर्पित करें। साथ साथ दोस्तों, अगर पति पत्नी में तनाव रहता है तो शुक्रवार के दिन अपने शयन कक्ष में प्रेमी पक्षी जोड़े की तस्वीर लगाएं। दोस्तों, आप बात करते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग नीला है और भाग्यशाली अंक छह है। दोस्तों, भगवान शनिदेव और माँ लक्ष्मी जी की आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय शनिदेव जय माँ लक्ष्मी जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।